Hi guys, welcome to 7th episode of Anime News आज हम लोग बात करने वाले 7 Deadly Sins के बारे में Nintendo News के बारे में और Netflix India आड करने वाले कुछ Anime के बारे में और भी बहुत कुछ तो वीडियो थोगी लंबी होगी तो लास्ट तक बने रहेगे पहले बात करते है टाइटल रिविल की विज्वल और प्रोमोशनल वीडियो के बारे में Studio Orange और Crunchy Roll ने Trigon Stampet का न्यू प्रोमोशनल वीडियो New Cast Member और New Concept Art को रिलीज किया है वो भी Anime New York में है ये Anime January 2023 को रिलीज होगा इसका लिंग आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा नेक्स में बात करते हैं Netflix को लेके Netflix ने author Nakaba Suzuki's The Seven Deadly Sins The Grouch of Eden Burke या Nanatsu no Taizai Enza no Eden Burke टीजर स्ट्रीम करना शुरू कर दिया इस वीडियो में इसका प्रीमेर डेड डिसंबर 20 आप देख सकते है और ये पूरे वल्ड वाइड रिलीज होगा और इसमें ये भी रिविल हुआ है कि सवाना हीरो यू की गाएंगे थीम सौंग लेवनेट को इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नेक्स में बात करते हैं और एक नियो आने में को लिकें Aniplex लाइफ स्ट्रीम ने स्ट्रीम किया है इसका की विज्वल और प्रोमोशनल वीडियो भी रिलीस हुआ है वीडियो में और भी स्टाफ के बारे में डीटेल में कहा है इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दूसरे में बात करते हैं मांगा और गेम्स को लेकिए इस साल 12 इश्यू आफ अकिता श्वंतेन यंग चैंपियन रेट्सू मैग्जिन ने ये अनौन्स किया है कि मांगा क्रियेटर शीरो तुनाशीमा अपने न्यू मांगा जिन्रोकु विन्वुरो हांगु को हैंड रिलीस करेंगे नेक्स में बात करते हैं और एक मांगा को लेकिए 28 इश्यू आफ निहोन भूंगुशी मांगा गोरुको स्पेशल डिजिटल मांगा मैगजिन ने ये रिविल किया है कि क्रियेटर हारुको एनट्सू और कोजो ताकाहाशी क्रोलर देन डेट और एक मांगा टाइटल रेना तो क्यूनी नो ओतो को ताची रेना नाइन मैं डिजिटल मांगा मैगजिन 29 इश्यू में रिलीस करेंगे जो डिसमबर 15 को रिलीस होगा नेक्स में बात करते हैं एक नए गेम को लेके आक्षिस गेम ने अनॉंस किया है कि वो लोग प्रिटी प्रिंसेस मैजिकल आइलाइन फार्मिंग सिमुलेटर गेम इन वेस्ट को स्प्रिंग 2023 में रिलीस करेंगे ये गेम अभी सिर्फ निंटेंडो पे ही अवेलेबल होगी नेक्स में बात करते हैं और एक अनिमे को लेके अनॉंस किया है कि तो हो दानमा की कागुरा रिथिम स्मार्टफोन गेम को निंटेंडो वर्शन में भी रिलीस किया जाएगा जो 2023 को रिलीस होगी तीसरे में बात करते हैं छोटा लेकिन इंपोर्टेंट अपडेट को लेके डिरेक्टर शिंगो अदाचीस लाइक्रोल रिकॉल का लाइफ स्टेज प्ले अनॉंस किया है जो तेन्जो गैलेक्सी ठेटर टोक्यो में जन्वरी 7 से जन्वरी 15 2023 तक चलेगा नेक्स में बात करते हैं इंग्लिश डब को लेके अनिमे लिमिटेड ने ये अनॉंस किया है क स्टूडियो नानो इंग्लिश डब प्रड्यूस करेगी अप्लेश फर्दर दन दा यूनिवर्स सोरा योरो मो तो बाईशो अनिमे का नेक्स में बात करते हैं साउंट्राक इन नाथ अमेरिका को लेक्टा यूरो बेस डिस्टरब्यूटर अनिमी लिमिटेड ने अनिमी न स्टाफ अफ राइट फिर्म और टी एमेस ने लुपिन जीरो नेट अनिमिन का रिविल किया हैं जहां लुपिन का रोल तासू का हातानो को करेंगे और जिगेन का रोल सुन्सु को ताकुची करेंगे नेक्स में बात करते हैं नौत अमेरिका में स्क्रीनिंग को लेगे अनिप्लेक्स ऑफ अमेरिका ने अनौन्स किया है कि स्वार्ड और आनलाइन को दस साल पूरे होने के वज़े से अनिमे नियॉयॉक में स्वार्ड और आनलाइन की मूवी दा प्रोग्रेसिव स्क्रेंजो of Deep Night को special screening मिलेगी United States और Canada में वो भी February 2023 को Next में बात करते हैं Live Action फ्लिम को लेके Author Aya Naka Haras Oto Nana Jimmy मलब adulthood friend मांगा के official website ने और दो cast member को add किया है जहार Iku Hagivara प्ले करेंगे Iori Hasumi को और Nana Asaka प्ले करेंगी Mio Koto Mori को इस फ्लिम का release date में 12, 2023 रखा गया है Next में बात करते हैं William Frederick Knight के बारे में Voice Actress Stephanie Sheer ने ये confirm किया है कि Voice Actor William Frederick Knight हमारे बीच नहीं रहे उनकी मौद November 8 को हुई Next में बात करते हैं Anime Adaptation को लेके HIDIVE Hidwee ने अनौन्स किया है कि वो लोग acquire किया है Aka Akasuke और Mengo Yokoyari Aoshino को Manga Right और ये 2023 को release होगा वो भी 90 मिनिट Extended First Episode Next में बात करते हैं Title को लेके Yen Press ने Anime New York में 29 New Anime Title को Reveal किया है जैसे Sword Art Online Progressive Scrazo of Deep Night Yokohama Station SF Is It Wrong To Pick Up A Girl In A Dungeon Memorist Phaser और भी बहुत सारे आपको ये पूरे लिस्स स्क्रीन पर दिख जाएंगे चोथे में बात करते हैं Indian Anime News को लेके Netflix ने Good and Tama An Excellent Adventure Series को इंडिया में December 13 से Stream करने का फैसला लिया है आज के लिए बस इतना ही ऐसे News के लाइक, शेर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रू कर देजएगा तब तक के लिए टाटा, बाई-बाई, गुड़नाइट, सी यू, माइट्रो